दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी हम आप लोगों के लिए fresher's वैकेंसीज लेके आए हैं, जहां पे ऑल ओवर इंडिया के fresher's कैंडिडेट जो हैं फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है, कौन-कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये जो वैकेंसी आई है दोस्तों, ministry of defence Indian coast guard में जो है वैकेंसी निकल रखी है, जिसकी डेट दोस्तों स्टार्ट होगा ये फॉर्म पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस से और लास्ट डेट दोस्तों इसकी उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है। तो आपको हमारे चैनल में सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, तो इसलिए हम आपको ये इन्फॉर्मेशन सबसे पहले दे रहे हैं। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों, यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो दोस्तों यहाँ पे बात की जाए, यहाँ पे जो है मेल्स कैंडिडेट जो है फॉर्म को सिर्फ फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे तो पोस्ट के लिए तो यहाँ पे नाविक जनरल ड्यूटी, डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक यानी कि इंजीनियर्स के लिए जो है वैकेंसी निकल रखी है, जहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग रखा हुआ है। जैसे कि दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जनरल ड्यूटी के लिए, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ट्वेल्थ के कैंडिडेट जो मैथ और फिजिक्स वाले हैं ये जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों डोमेस्टिक ब्रांच के लिए दसवीं पास कैंडिडेट जो है यहाँ पे एलिजिबल हैं। Then दोस्तों यांत्रिक जहाँ पे इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी आई है, तो यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे diploma in electrical, mechanical, electronic and telecommunication के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो एज लिमिट रखी गई है अठारह से लेकर बाईस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं जो यांत्रिक वैकेंसी आई है और बाकी जो वैकेंसी है उसके लिए कितनी नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। तो दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे जो जनरल ड्यूटी है जहाँ पे ट्वेल्थ के कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं, टोटल वैकेंसी यहाँ पे टू हंड्रेड सिक्सटी रखी गई, जहाँ पे जनरल्स के लिए one hundred fourteen seats, E W S candidate के लिए थर्टी थ्री, ओ बी सी के लिए एट्टी थ्री, एस टी कैंडिडेट के लिए सेवन और ट्वेंटी थ्री जो है एस सी कैटेगरी के लिए यहाँ पे रखा गया है। Then दोस्तों इसी तरह अगर बात की जाए यहाँ पे जो डोमेस्टिक ब्रांच है, जैसे कि, अ, देखोगे जहाँ पे दसवीं के क्लास के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, उसकी जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है फिफ्टी रखी गई है। जो मैकेनिकल ब्रांच की बात है, यांत्रिक की अगर बात की जाए दोस्तों, जहाँ पे डिप्लोमा के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तो मैकेनिकल में जनरल्स के लिए थर्टीन सीट्स, तीन सीट जो है ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए, ओ बी सी के लिए सात सीट, एस टी कैटेगरी के लिए और एस सी के लिए चार सीट यहाँ पे रखी गई है। टोटल यहाँ पे जो वैकेंसी है थर्टी वन है यांत्रिक मैकेनिकल के लिए। इलेक्ट्रिकल की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी है सेवन रखी गई है, जहाँ पे एक एक वैकेंसी जो है S C S T category, E W S, O B C के लिए और चार वैकेंसी जो है जनरल्स के लिए यहाँ पे रखी गई है। इलेक्ट्रॉनिक के लिए टोटल वैकेंसी दस रखी गई है, यहाँ पे जनरल्स के लिए सात सीट, ओ बी सी के लिए दो सीट और एस सी कैटेगरी के लिए एक सीट यहाँ पे वैकेंसीज आई हुई हैं। Then दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे जो रिलैक्सेशन है जैसे कि एज का आपको यहाँ पे मिल सकता है, अगर आप S C S T O B C हो तो आपको जो यहाँ पे कैटेगरी में जो है रिलैक्सेशन मिल सकता है, जैसा कि यहाँ पे लिया गया है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे जो है डिफरेंट डिफरेंट सिलेक्शन प्रोसीजर रखा गया है डिफरेंट पोस्ट के लिए। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो डोमेस्टिक ब्रांच है उसके लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया। रिटन टेस्ट का अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो, अ, रखा गया है, अ, for the post of domestic branch, तो यहाँ पे जो है दोस्तों एक सेक्शन पूछे जाएंगे जिसमें 30 मार्क्स जो है जनरल्स, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पासिंग मार्क्स रखा गया है और 27 मार्क्स जो है दोस्तों for the S C S T category के लिए यहाँ पे रखा गया है। इसी तरह दोस्तों जो जीडी वाले कैंडिडेट हैं, जहाँ पे ट्वेल्थ के कैंडिडेट जो एलिजिबल हैं, इनका जो है दो पेपर होगा, paper one section one and section two, ठीक है, रिटन टेस्ट में। तो इनमें जो है टोटल अगर आप बात करें पेपर वन और पेपर टू का, तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी ओबीसी के लिए 50 मार्क्स रखा गया है। बाकी जो S C S T category है उनके लिए जो है यहाँ पे 44 मार्क्स रखा गया है दोनों पेपर को मिला के। और इसमें जो है दोस्तों पास होना, हर एक सेक्शन में पास होना आपको कंपलसरी रखा गया है, ये आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह दोस्तों अगर आप देखोगे जो यांत्रिक का पोस्ट है जिसमें इंजीनियर्स एलिजिबल है, तो यहाँ पे पेपर जैसे कि सेक्शन वन और three, section one and four, section one दोस्तों अगर आप देखोगे तो हर एक एग्ज़ाम में जो है कॉमन है, तो हर एक सेक्शन में आपको यहाँ पे पास होना ज़रूरी है। यहाँ पे कट ऑफ भी दे रखा है, मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज जो है ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट लिए होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सेक्शन वन टू है क्या। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जो सेक्शन वन रखा गया है उसमें जो क्वेश्चंस रहेंगे और जो मार्क्स रहेंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे, सिक्सटी मिनट में आपको यहाँ पे करने, सॉरी फोर्टी फाइव मिनट्स में आपको यहाँ पे करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे जो आपका क्वेश्चंस रहेंगे, जो सब्जेक्ट रहेंगे, मैथ्स में जो है ट्वेंटी क्वेश्चंस, साइंस के टेन क्वेश्चंस, इंग्लिश के फिफ्टीन क्वेश्चंस, रीजनिंग के टेन क्वेश्चंस और जीके के जो है फाइव क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे। और यहाँ पे जो सिलेबस रहेगा सेक्शन वन का, वो on the basis of tenth class का जो सिलेबस होता है वो आपका यहाँ पे पूछा जाएगा। Then दोस्तों सेक्शन टू की बात की जाए तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस मैथ्स से, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो है फिजिक्स से पूछे जाएंगे। इसका जो स्टैंडर्ड रहेगा दोस्तों वो ट्वेल्थ के मैथ और फिजिक्स से क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे। अब सेक्शन थ्री एंड फोर की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे जो है आपके ब्रांच से क्वेश्चन जो है फिफ्टी फिफ्टी पूछे जाएंगे जैसा कि यहाँ पे दिया गया है। और जो ये आपका टाइम ड्यूरेशन होगा यहाँ पे थर्टी मिनट्स का आपका यहाँ पे पेपर होगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चंस रहेंगे दोस्तों आपका डिप्लोमा लेवल का जो है क्वेश्चंस जो यहाँ पे पूछे जाएंगे। इसी तरह मैकेनिकल के लिए भी सेम यहाँ पे रखा गया है, फिफ्टी क्वेश्चंस जो है आपके पूछे जाएंगे। बाकी जो सेक्शन वन है दोस्तों हर एक एग्जाम के लिए यहाँ पे कॉमन रखा गया है। Then दोस्तों स्टेज वन आप पास करने के बाद आप जो है स्टेज टू के लिए जाओगे। तो स्टेज टू जो है दोस्तों उसमें जो है क्या होगा अगर देखा जाए इसमें, तो इसमें दोस्तों फिजिकल फिटनेस टेस्ट है। तो यहाँ पे जो है ये क्वालिफाइंग इन नेचर है, जिसमें दोस्तों 1.6 किलोमीटर इन सेवन मिनट आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और यहाँ पे 20 उठक बैठक है, then ten pushup भी आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। यानी कि एक तरह से ये फिजिकल एग्जाम आपका सेकंड स्टेज यहाँ पे रखा गया है। Then दोस्तों सेकंड स्टेज होने के बाद आपको जो है फर्दर मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए भेज दिया जाएगा। और यहाँ पे जो स्टेज थर्ड है उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे दिया जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे जो है सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है। कैसे अप्लाई करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला हुआ है, या फिर आप join Indian coast guard dot C D C DAC dot in पर जाके फॉर्म को ईजिली फिलअप कर सकते हो, या फिर आप लिंक का यूज़ करके वहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाओगे तो लिंक आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा और अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोनों से आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हो।
डेट मैंने आपको बता दिया, ये जो फॉर्म है आपका 5 जनवरी 2021 से स्टार्ट हो रहा है और 19 जनवरी तक जो है ये फॉर्म वैलिड रहेगा ना। तो इसके बीच में जो है फॉर्म को फिलअप करना है। अब एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है S C S T category के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। बाकी अगर आप जनरल्स ओ बी सी हो, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हो, तो आपके लिए जो है टू फिफ्टी रुपीज़ का यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म रखा गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके एग्जामिनेशन सिटी की, कि यहाँ पे जो एग्जामिनेशन सेंटर और कहाँ पे कहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फाइव प्रेफरेंस दिए जाएंगे। जब आप फॉर्म को फिलअप करोगे तो स्टेज वन और स्टेज टू के लिए जो है आपको ऑप्शन दिए जाएंगे कि इसके एग्ज़ाम के लिए। तो आप जब फॉर्म फिलअप करोगे वहाँ पे ऑप्शन से आप फिलअप कर सकते हो कहाँ पे आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे चूज़ करना है। देन दोस्तों यहाँ पे डेट भी दे रखा है जो टेंटेटिव डेट है। टेंटेटिव डेट बोले तो दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि डेट में भी चेंज। तो मान लीजिए अगर डेट नहीं चेंज होती है तो आपका जो एग्ज़ाम है यहाँ पे दिया गया स्टेज वन का जो एग्ज़ाम है वो मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में कंडक्ट कराने की बात चल रही है। स्टेज टू की दोस्तों in end of April and first week of May में जो है कंडक्ट होने की बात हो रही है। स्टेज थर्ड एंड फोर्थ की जो है अगस्त अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में यहाँ पे दिया गया है। तो इस प्रकार जो है यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दिया। और बाकी जो और भी अगर आप इन्फॉर्मेशन, अगर आपको लगता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन मुझसे छूट गई है तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट को जो है रिप्लाई करेंगे। और मेडिकल स्टैंडर्ड दोस्तों यहाँ पे मिनिमम जो हाइट रखा गया है वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर रखा गया है। बाकी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स का यूज़ कर सकते हैं, लिंक आपको वहाँ से दे दिया गया है जहाँ से आप फॉर्म को और ये जो नोटिफिकेशन है उसको ईजिली डाउनलोड करके और भी डिटेल में इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। इसके साथ साथ चैनल में और भी बहुत सारी videos अपलोड हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो वो सारी वैकेंसीज देखना ना भूलें। इसके साथ साथ दोस्तों आप जो है हमारे चैनल में एग्जामिनेशन पैटर्न देख सकते हो, जो बहुत से ऐसे एग्जाम हैं जहाँ पे एग्जामिनेशन पैटर्न नहीं मालूम है तो वो एग्जामिनेशन पैटर्न जो है आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होंगे। तो आप जो है वो चैनल को भी videos को विजिट कर सकते हो। ये सारे videos जो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में या फिर वीडियो सेक्शन में मिल जाएंगे। तो आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है यूज़फुल है। और इसी के साथ हम यहाँ पे वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.